दोस्तों एक न्यू वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। अगर आप भी इस बात को लेकर परेशान हो, जब भी आप अपने शॉर्ट्स यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड करते हो तो वीडियो अपलोड करने के बाद जो भी आपकी वीडियो पर व्यूज आते हैं वो अचानक से आने बंद हो जाते हैं, अचानक से रुक जाते हैं। आप वीडियो भी बहुत अच्छे से बनाते हो, वीडियो की क्वालिटी भी आपकी बहुत अच्छी होती है, आप एडिटिंग भी बहुत अच्छे से करते हो, लेकिन फिर भी आपकी वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते हैं। व्यूज़ आते भी हैं तो 400, 500 या फिर मैक्सिमम 1000 व्यूज़ तक ही आपकी वीडियो बड़ी मुश्किल से पहुंच पाती है। उसके बाद आपकी वीडियो पर बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं आते हैं। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप वो कौन सी गलती करते हो जिसके कारण आपकी वीडियो पर अचानक से व्यूज आने बंद हो जाते हैं, अचानक से व्यूज आने रुक जाते हैं। और साथ में मैं आपको बताने वाला हूं इस गलती को आप किस तरह से अपने चैनल पर सही कर सकते हो। तो हमेशा की तरह दोस्तों आज की ये वीडियो भी इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ नॉलेजफुल होने वाली है। आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आखिर क्यों हमारी शॉर्ट्स वीडियो पर व्यूज आने अचानक से बंद हो जाते हैं, अचानक से रुक जाते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लास्ट वीडियो के विनर के बारे में हम जान लेते हैं। यहां पर आप देख पा रहे हो मेरे मोबाइल फोन की स्क्रीन को, यहां पर मैं स्टार्ट पर क्लिक करता हूं। लास्ट वीडियो का विनर है हरे राम फैंस ऑफिशियल। इनके यूट्यूब चैनल के लिंक को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कम्युनिटी पोस्ट में और इसके अलावा अपने Telegram Channel पर शेयर करूंगा। आप सभी इनको सपोर्ट कीजिए, इनके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है शॉर्ट्स वीडियो पर व्यूज आने अचानक से क्यों बंद हो जाते हैं, अचानक से क्यों रुक जाते हैं। तो इसका सबसे बड़ा कारण होता है आपकी वीडियो का जो भी ऑडियंस रिटेंशन टाइम होता है, अगर वो डाउन होता है तो आपकी ऐसी सभी वीडियो पर ज़्यादा व्यूज नहीं आते हैं, ऐसी सभी वीडियो पर अचानक से व्यूज आने बिल्कुल बंद हो जाते हैं। लेकिन अगर आपकी किसी वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन टाइम 80% से अबव होता है, 80% से ज़्यादा होता है, तो ऐसी आपकी सभी वीडियो 100% ही नहीं 200% वायरल हो जाती हैं। ऐसी किसी भी वीडियो को कोई भी वायरल होने से नहीं रोक सकता। इसलिए दोस्तों किसी भी वीडियो को वायरल करने के लिए उस वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन टाइम बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा, इस ऑडियंस रिटेंशन टाइम को किस तरह हम बढ़ा सकते हैं, इसके लिए हम कौन सी ट्रिक का यूज कर सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, इसके लिए जो पहला पॉइंट आपको याद रखना है, जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो, शॉर्ट्स वीडियो आप अपलोड करते समय अपनी वीडियो में एक टाइटल लगाते हो, लेकिन आपको अपलोड करने से पहले भी एक टाइटल और अपनी वीडियो में ऐड करना है। कहने का मतलब मेरा यह है, आपको दो टाइटल अपनी वीडियो में ऐड करने हैं। ये दो टाइटल आपको किस तरह से ऐड करने हैं, जो पहला वाला टाइटल होता है वो किस तरह से होता है, तो उसके लिए मैं यहां पर एक बड़े यूट्यूब चैनल को ओपन करना चाहूंगा। यहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हो इस चैनल पर पांच लाख उनासी हजार टोटल सब्सक्राइबर्स हैं और वीडियो यहां पर ओनली 125 अपलोड की गई है।
125 वीडियो अपलोड करने के बाद इस चैनल पर पांच लाख उनासी हजार अभी तक सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। अगर हम बात करें इस चैनल पर जो भी शॉर्ट्स वीडियो अपलोड की जाती है उन वीडियो पर किस तरह से व्यूज आते हैं, तो यहां पर आप देख पा रहे हो इस वीडियो पर 1.6 मिलियन व्यूज, चार लाख पचपन हजार व्यूज, पांच लाख बीस हजार व्यूज, तीन लाख पचहत्तर हजार व्यूज, 1 मिलियन व्यूज। इस तरह से इस चैनल की सभी वीडियो पर व्यूज आ रहे हैं। यहां पर मैं शॉर्ट्स वाले सेक्शन पर क्लिक करता हूं और यहां पर जो इन्होंने रिसेंटली वीडियो अपलोड की है उन पर कितने व्यूज आ रहे हैं वो भी आपको यहां पर दिखा देता हूं। यहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हो सभी वीडियो पर मिलियन में या फिर लाखों में व्यूज आए हुए हैं। सात लाख चौवालीस हजार व्यूज, सात लाख बानवे हजार व्यूज, 22 मिलियन व्यूज और यहां पर 5.9 मिलियन व्यूज। अब दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हो इस चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड की गई है सभी वीडियो में यहां पर दो टाइटल ऐड किए गए हैं। दो टाइटल का मतलब है यहां पर इन्होंने एक टाइटल ऐड किया हुआ है, वैसे आंटी आपकी बहू काफी अच्छी है, और यहां पर इन्होंने नीचे भी एक टाइटल ऐड किया हुआ है फनी रिएक्शन वीडियो। इसी तरह यहां पर आप देख पा रहे हो इस वीडियो में भी इन्होंने एक टाइटल ऐड किया हुआ है, कहां मिलेगा इतना भला लोग, और यहां पर आप देख पा रहे हो नीचे भी इन्होंने एक टाइटल ऐड किया हुआ है। आप इसकी किसी भी वीडियो को उठा लीजिए, सभी वीडियो में यहां पर इन्होंने दो टाइटल ऐड किए हुए हैं। यहां पर ये वाली आप वीडियो देख पा रहे हो, भाइयों पापा की परी आ रही है, और यहां पर इन्होंने एक टाइटल और लगाया हुआ है। इसी तरह यही है वो पापा की परी, और नीचे इन्होंने एक टाइटल और ऐड किया हुआ है। तो इस तरह से आपको अपनी सभी शॉर्ट्स वीडियो में दो टाइटल ऐड करने हैं। अगर आप ये करते हो तो 200% आपको इसका फायदा मिलने वाला है। आपको 200% ये देखने को मिलेगा, जितने व्यूज आपकी वीडियो पर पहले आ रहे थे उससे कहीं ज्यादा व्यूज आने आपकी वीडियो पर स्टार्ट हो गए हैं। तो इसलिए दोस्तों सबसे पहला काम आपको दो टाइटल आगे से अपनी शॉर्ट्स वीडियो में ऐड करने हैं। इसके अलावा सेकंड पॉइंट जो आपको याद रखना है, ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। सेकंड पॉइंट, जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो आपको शॉर्ट्स वीडियो के स्टार्टिंग में hi hello good morning good afternoon इस तरह के वर्डों का यूज नहीं करना है। क्योंकि बताना चाहूंगा दोस्तों, जो भी शॉर्ट्स देखने वाली ऑडियंस होती है उनके पास इतना समय नहीं होता इन सब चीजों को देखने का। इसलिए जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो आपको स्टार्टिंग में कुछ ऐसे वर्डों का यूज करना है, जैसे कि कैरी मिनाटी के साथ ये क्या हो गया, कैरी मिनाटी ने ये क्या कर दिया, इस तरह के सेंटेंस का आपको स्टार्टिंग में यूज करना है, जिससे कि जो भी ऑडियंस आपकी वीडियो को वॉच कर रही है उनके अंदर एक जिज्ञासा पैदा हो और आपकी वीडियो को वो ऑडियंस कंप्लीट वॉच करे, जिससे आपकी वीडियो का रिटेंशन टाइम 80% से अबो चला जाए और आपकी वीडियो वायरल हो जाए। ये दो पॉइंट आपको अपनी शॉर्ट्स वीडियो में रेगुलर फॉलो करने हैं। मैं आपको लिख कर दे रहा हूं, आपकी शॉर्ट्स वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज आने स्टार्ट हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको पहले भी कई सारी वीडियोज में बता चुका हूं, अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो आप कोशिश कीजिए अपनी वीडियो में एक सस्पेंस क्रिएट करने का। अगर आप अपनी वीडियो में एक सस्पेंस क्रिएट करते हो तो आपकी वीडियो को जो भी ऑडियंस वॉच करेगी वो कंप्लीट आपकी वीडियो को वॉच करेगी, जिससे आपकी वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन टाइम इंक्रीज होगा और आपकी वीडियो वायरल हो जाएगी। इसके अलावा एक काम आप ये भी कर सकते हो, आप फैक्ट से रिलेटेड वीडियो बना सकते हो। ऐसी वीडियो पर भी अच्छे खासे व्यूज हमें देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।